हैं इस साल का सबसे बड़ा IPO ओला इलेक्ट्रिक का। प्राइस बैंड तय हो चुका है 72 से 76 रुपीस प्रति शेयर। अगस्त सेकेंड को दरअसल IPO खुलता हुआ दिखाई देगा और कंपनी के फाउंडर, चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर भाविश अग्रवाल और CFO हरीश अबिचंदानी से एक्सक्लूसिव बातचीत की हमारे सहयोगी यतिन मोता ने।
इस साल के सबसे बड़े IPO के बारे में मार्केट एक्साइटेड है और मैं भी एक्साइटेड हूं और इसीलिए आज हमारे साथ ओला इलेक्ट्रिक का मैनेजमेंट टीम बैठा हुआ है। भावेश जो CMD हैं और हमारे साथ हरीश जी भी हैं जो CFO है कंपनी के। भावेश, बहुत बहुत धन्यवाद CNBC Awaaz के साथ बातचीत करने के लिए। बहुत सारी चीजें स्पेकुलेशन इस IPO के शुरू से हम देख रहे हैं, वैल्यूएशन को लेके मार्केट अपना फिगर दे रही है, आपने एक फिगर रखा है, तो अब क्या बात बन रही है वैल्यूएशन को लेके और आपको लगता है कि इस वैल्यूएशन पे आपके पास सफिशिएंट डिमांड है जिससे ये पूरा IPO सेल थ्रू हो जाएगा?
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ। या यतिन, पहले आपको बहुत धन्यवाद कि आप आए हमसे मिलने के लिए और जैसा आपने बोला ये बहुत एक्साइटिंग फेज है हमारे लिए भी एंड मार्केट से भी हमें बहुत बहुत अच्छी सेंटिमेंट की फीलिंग आ रही है। हम uh, हमने जो IPO की प्राइसिंग करी है, uh, ये IPO की प्राइसिंग हमने ये सोच समझ के करी है कि एक अग्रेसिव प्राइस हो, मतलब उसमें लोगों को अच्छा लगे प्राइस, क्योंकि हम चाहते हैं, क्योंकि ये इंडिया स्टोरी है, this is an Indian manufacturing story, Indian EV story, new age company, new age product manufacturing.
ji,
तो हम चाहते हैं कि पूरा जो इंडिया का मार्केट है, पब्लिक मार्केट है, रिटेल इन्वेस्टर है, वो हमारे साथ इस स्टोरी में जुड़े, इसलिए हम इस स्टोरी को जल्दी लेके आए हैं। ये कंपनी को चार पांच साल पहले शुरू हुई थी, तो मैं चार पांच साल में ही हम इसको पब्लिक मार्केट्स में ला रहे हैं और हमने बहुत अच्छी ग्रोथ देखी है।
जी,
आपको हमारे नंबर्स में दिख रहा होगा एफ वाई ट्वेंटी थ्री से एफ वाई ट्वेंटी फोर में नब्बे परसेंट हमारा रेवेन्यू ग्रो हुआ है।
जी,
तो <clears throat> इसको हम मार्केट ला रहे हैं, मार्केट में इसका प्राइसिंग एक अग्रेसिव प्राइसिंग रख रहे हैं ताकि सारे इन्वेस्टर्स को एक्साइटमेंट मिले और ये जो इंडिया का इन्वेस्टर है, इंस्टीट्यूशनल हो या रिटेल हो या एच एन आई हो, सब इस स्टोरी में हमारे साथ जुड़े और हम साथ मिलके पूरा ईवी इकोसिस्टम बनाएं।
जी। भावेश, आपने कहा कि एक 90% रेवेन्यू ग्रोथ आपने किया, लेकिन एक सवाल जो एक टिपिकल रिटेल इन्वेस्टर के मन में होता है, किसी भी इन्वेस्टर के मन में होता है कि पाथ टू प्रॉफिटेबिलिटी कैसे रहेगी।
बिल्कुल
पिछले जितने भी न्यू एज कंपनीज, जैसे हम कहते हैं कि वो न्यू एज कंपनीज जब लिस्ट हुई हैं, तब जब लिस्टिंग हुई थी तब थोड़ा बहुत इन्वेस्टर्स को डिसअपॉइंटमेंट हुआ था नंबर्स को लेके, एंड then जैसे ही पाथ टू प्रॉफिटेबिलिटी एस्टेब्लिश होती है तब इन्वेस्टर्स को अच्छा रिवॉर्ड मिलता है। तो पाथ टू प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बताइए, कैसे आपकी जर्नी रहेगी। मैं हरीश से भी इसके बारे में सवाल पूछूंगा, लेकिन आपके इनिशियल व्यूज जानना चाहूंगा।
बिल्कुल। देखिए, अगेन अगर मैं आप, आपके व्यूअर्स को बुक की तरफ पॉइंट करूंगा तो आप F Y twenty two, twenty three and twenty four का जो हमारा डेटा देखेंगे, हमारा रेवेन्यू ग्रोथ हुआ है आ, काफी, एफ वाई ट्वेंटी टू से ट्वेंटी थ्री में सिक्स एक्स, ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी फोर में नाइन्टी परसेंट, एंड साथ के साथ जो एबिडा परसेंटेज है वो इंप्रूव होता गया है।
हम्म, जी, हम्म,
तो एफ वाई ट्वेंटी फोर में over F Y twenty three I think नेगेटिव 43 से नेगेटिव 19 तक आ गया है। सो मैन्युफैक्चरिंग में ना बिजनेस मॉडल ऐसा होता है कि जैसे आपका रेवेन्यू ग्रो करता है, आपकी कॉस्ट उसके साथ ग्रो नहीं करती।
करेक्ट,
कॉस्ट फिक्स्ड कॉस्ट होती है और रेवेन्यू से काफी ऑपरेटिंग लेवरेज मिलता है।
जी।
एंड एफ वाई ट्वेंटी फोर के बाद लास्ट क्वार्टर में भी अगर आप अप्रैल से जून तक हमारे नंबर जो पब्लिक ही हैं वाहन पे वो देखेंगे तो हमारा unit growth and volume growth अच्छा हो रहा है।
ओके,
तो इन्वेस्टर्स, मैं एग्जैक्टली तो शेयर नहीं कर सकता कि प्रॉफिटेबिलिटी कब होगी, बट रास्ता साफ है और रास्ता, उस रास्ते पे हम चल रहे हैं। एंड ये तो वॉल्यूम से हमारा कॉस्ट कम होगा, यूनिट कॉस्ट एंड मार्जिन बढ़ता है।
correct,
देन इसके बियॉन्ड हमारी जो ये स्ट्रेटजी रही है कि हम are and D in house करेंगे एंड हम वर्टिकल इंटीग्रेशन करेंगे कोर कंपोनेंट्स का, मैन्युफैक्चरिंग कंपोनेंट्स का।
करेक्ट,
उससे भी हमारे को काफी बेनिफिट मिल रहा है इन मार्जिन एक्सपेंशन। जैसे one of the most important component जो आने वाले हैं, जो हम कर रहे हैं, वो है सेल।
करेक्ट,
ईवी का हार्ट होता है सेल। जैसे आइस में हार्ट था इंजन, ईवी का हार्ट है सेल।
करेक्ट,
एंड हम, हमने अपनी गीगा फैक्ट्री लगाई है जिसमें लिथियम सेल बनते हैं। हमें गवर्नमेंट से 20 गीगावाट आवर की हाईएस्ट एलोकेशन मिली है पीएलआई में।
जी,
एंड हमारा लिथियम सेल हमारे ही गाड़ी में uh, अगले साल आएगा एंड उससे फर्दर मार्जिन एक्सपेंशन होगा, क्योंकि सबसे बड़ा कॉस्ट गाड़ी में होता है सेल का।
करेक्ट,
एंड जब वो हम लोकलाइज कर लेंगे इंडिया में अपनी फैक्ट्री में, तो फर्दर उसका कॉस्ट रिड्यूस होगा। तो ये सारे इनिशिएटिव्स हैं, all of which are adding up to a path to profitability. And timeline तो मैं शेयर नहीं कर सकता, बट अभी हमारा राइट आफ्टर लिस्टिंग हमारा क्यू वन रिजल्ट भी आएगा, वो भी इन्वेस्टर्स देखेंगे।
जी, ओके। क्या आपकी नई बाइक जो आप लॉन्च कर रहे हैं 15 अगस्त को, उससे भी दबदबा हो जाएगा मार्केट में?
<laughs> आप, आप देखिए, बाइक तो हमने लास्ट ईयर अनाउंस की थी।
<laughs> राइट,
बाइक में बहुत इंटरेस्ट है लोगों का। बाइक, बाइक में ना एक यूथ की एक अलग पल्स होती है एंड मुझे भी बहुत पसंद है बाइक्स पर्सनली।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली।
<laughs> तो इस 15 अगस्त को भी हम मेजर अनाउंसमेंट्स करेंगे, तो वो आई होप लोग देखेंगे। And bikes will be the next growth story for EVs and हम पूरे रेडी हैं उसके लिए।
तो लिस्टिंग के दिन बाइक देखने मिलेगी या 15 अगस्त को ही देखने मिलेगी?
15 अगस्त इज आवर एनुअल, हमारा हर साल 15 अगस्त देश के इंडिपेंडेंस डे के दिन हम अपने प्रोडक्ट्स लॉन्च करते हैं।
<laughs> करेक्ट। एक आखिरी सवाल आपसे हरीश, कैपेसिटी जो है आपकी, एक बड़ी कैपेसिटी ऑलरेडी आपने इंफ्रास्ट्रक्चर बना के रखा है, तो क्या ये कैपेसिटी फंजिबल होती है बाइक्स और स्कूटर के बीच में? और इसके बारे में ज्यादा बताइए कि आपका जो रिपोर्टेड कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है वो बहुत कम है, तो कैसे स्केल अप होगा और किस तरीके से आप कॉस्ट स्ट्रक्चर ओवरऑल बेसिस पे गिरता हुआ देखते हैं?
देखिए, कैपेसिटी में हमने जो बिजनेस डिजाइन की है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है, वो स्केल के लिए बनाया है। हमारी जो टू व्हीलर फैक्ट्री है उसकी टोटल कैपेसिटी आज चार मिलियन के लिए जो शेल है, जो यूटिलिटीज है, जो बिल्डिंग है, वो सब चार मिलियन तक की रेडी है। इंस्टॉल कैपेसिटी एक मिलियन है और ये कैपेसिटी एंटायरली फंजिबल है। आप स्कूटर बनाइए, आप बाइक बनाइए और कुछ बनाइए, ये सेम फैक्ट्री में और प्रैक्टिकली सेम एनवायरनमेंट में बनता है। तो कैपेसिटी के लिए हम, आई मीन, ग्रोथ के लिए तैयार हैं और हम कैपेसिटी के लिए इससे पहले हमने अपफ्रंट इन्वेस्टमेंट कर दिया है। एक्चुअली ये आगे चल के तो इस ऑपरेटिंग लेवरेज से उसका फायदा ही होगा हमको।
और मैं ऑल द बेस्ट कहूँगा आपसे, बिकॉज मार्केट बहुत एक्साइटेड है, तो होप आप एक रिकॉर्ड बनाएँ सब्सक्रिप्शन में। और CNBC Awaaz के साथ बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you Yatin, thank you.
Thank you.